गुड मॉर्निंग एवरीवन आइए आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास के जी वन में व्यंजन वर्ण। क्या पढ़ेंगे? व्यंजन वर्ण, है ना? जैसा कि बच्चों, हम लोगों ने पिछली वीडियो में स्वर वर्ण पढ़ा था। स्वर वर्ण कितने होते हैं, व्यंजन वर्ण कितने होते हैं, इसके बारे में हम लोग पढ़े थे। स्वर वर्ण भी हम लोगों ने स्लोगन के साथ पढ़े थे। तो आइए आज हम लोग पढ़ेंगे व्यंजन वर्ण। व्यंजन वर्ण बच्चों कितने होते हैं? तैंतीस। कितने होते हैं? तैंतीस, है ना? तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं एक व्यंजन वर्ण से दो दो शब्द बनाया हुआ है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं और आप भी मेरे पीछे रिपीट करना, ओके? बोलिए क से कबूतर और क से कमल। फिर से एक बार, क से कबूतर और क से कमल। ख से खरगोश और ख से खटमल। आइए आगे बढ़ते हैं। ग से गमला और ग से गधा। घ से घड़ी और घ से घड़ियाल। घड़ियाल तो आप सभी ने देखे होंगे, कहाँ देखे हैं बच्चों? घड़ियाल देखे हैं? कहाँ देखे हैं? ओ, जू हाउस में, यानी चिड़ियाघर में देखे हैं। वेरी गुड। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और हमारा ये क्या है? ये है अंगा। अंगा का मतलब खाली, कुछ नहीं, है ना? तो अंगा से कुछ नहीं। चलिए अब हम आगे बढ़ें। यहाँ आप देख रहे हैं क्या? अक्षर के अनुसार सही चित्र पहचान कर उसमें रंग भरिए। ये जो अक्षर है इसके अनुसार ये दो चित्र यहाँ दिया हुआ है, इसमें से जो आपका सही वाला चित्र है उसमें क्या करना है बच्चों? उसमें रंग भरना है, है ना? कलर करना है उसको। तो बताइए क से क्या होता है? क से कबूतर। और ये क्या दिया हुआ है? ये है आग। तो ये हमारा गलत है, इसमें नहीं भरेंगे हम लोग, इसमें रंग भरेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए ग से क्या दिया हुआ है? दो चित्र दिया हुआ है, एक ग से गमला और एक छतरी। तो ये छत, ग से तो गमला होता है, छतरी थोड़ी होता है, छतरी तो छ से होता है ना। तो ये हमारा गलत है, इसमें नहीं भरेंगे हम लोग, इसमें रंग भरेंगे। समझ में आ गई? ओके, चलिए अब हम आगे देखते हैं।
यहाँ देखिए, ख से क्या लिखा हुआ है? यहाँ चश्मा का भी चित्र दिया हुआ है और ख से खरगोश भी दिया है। तो मेरे प्यारे बच्चों, ख से क्या होता है? खरगोश। चश्मा थोड़ी होता है। तो इसमें नहीं भरेंगे हम लोग हम लोग इसमें रंग भरेंगे, ठीक है? अब यहाँ देखिए, घ से क्या दिया हुआ है? ये बतख का चित्र है और ये है घर। तो हम लोग इसमें रंग भरेंगे, ये हमारा गलत है, ठीक है? इतना समझ में आ गई? आइए आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि बिंदु मिलाते हुए अक्षर लिखिए। ये जो डॉट डॉट दिया है ना बिंदु, इसके ऊपर आपको पेंसिल, इसको मिलाना है पेंसिल से, ठीक है? और इसको एक अक्षर बनाना है आपको, पूरा अक्षर, जैसे क को मिलाए ऐसे क, ठीक है? इसी प्रकार से आपको सबको करना है। क्लियर? ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आ गया दूसरा व्यंजन, जो कि है च, है ना? तो च से क्या होता है? चरखा। और च से चूहा। छ से क्या होता है बच्चों? छ से होता है छतरी और छ से छड़ी, मैम की छड़ी। मैम तो वैसे छड़ी रखती नहीं है, है ना? अब देखिए यहाँ ये क्या है? ज से जहाज, है ना? और ये है ज से जग। ये कौन सा जहाज है बच्चों? ये है पानी वाला जहाज, ठीक है, जो कि पानी में चलता है। ऊपर वाला जहाज नहीं है। ऊपर वाले जहाज को हम लोग हवाई जहाज बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए झ से झंडा, जो कि 26 जनवरी और 15 अगस्त में हम लोग फहराते हैं, यही है झंडा, ठीक है। और झ से झूला, आप लोग झूला झूलते हैं ना, वही झूला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आता है या। यहाँ से क्या होता है बच्चों? यहाँ से होता है कुछ नहीं, मतलब खाली, या खाली, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ दिया हुआ है कि नाम के अनुसार चित्रों के स्टिकर चिपकाएं। ये जो यहाँ जो नाम लिखा है ना, जैसे जहाज, जहाज का आप आपको पीछे में, पीछे पेज में देखिएगा, वहाँ स्टिकर लगा होगा, उसमें से आपको जहाज चुन करके और आपको यहाँ स्टिकर उसके चिपकाने हैं। झूला, छड़ी, सबके यहाँ आपको स्टिकर लगाने हैं, ठीक है, हो जाएगा। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिया हुआ है कि बिंदु मिलाते हुए अक्षर लिखे। यहाँ पे भी जो अभी हम लोग ऊपर में पढ़े ना क, उसी प्रकार से यहाँ पे भी च, छ, इस सबको डॉट डॉट को ऐसे बिंदु को मिलाते हुए और एक अक्षर बनाना है आपको।
ठीक है, हो जाएगा? ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आता है दूसरा व्यंजन जो है ट, है ना? ट से क्या होता है? ट से होता है टमाटर और ट से टोकरी। ठ से क्या होता है बच्चों? ठ से होता है ठठेरा और ठ से ठेला। आगे बढ़ते हैं। ड से डमरू और ड से डंडा। ढ से क्या आता है बच्चों? ये देख रहे हैं चित्र आप लोग? ये है ढोलक। तो ढ से ढोलक और ढ से ढक्कन। अड़ा क्या हो गया? खाली, मतलब कुछ नहीं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आता है प्रश्न, बिंदु मिलाते हुए अक्षर लिखिए। अक्षर पहचान कर सही स्थान पर चित्रों के स्टिकर चिपकाएं। यहाँ आप देख रहे हैं ना, ये सब क्या है? बिंदु आपको यहाँ से मिलाने हैं, ठीक है। और बिंदु मिलाने के बाद आपको यहाँ इस नाम का ढ से ढक्कन होता है तो ढक्कन का यहाँ स्टिकर चिपकाना है। ठ से क्या होता है? ठेला या ठठेरा, जो भी यहाँ स्टिकर होगा आपको यहाँ चिपकाने हैं। क्लियर? ओके, इसको आपको करने हैं। यहाँ पर देखिए बच्चों, यहाँ पे भी दिया हुआ है कि बिंदु मिलाते हुए अक्षर लिखिए। इसको ये जो बिंदु है ना, इसको मिलाते हुए और आपको इस अक्षर को पूरा करना है, मतलब इस बिंदु के ऊपर आपको पेंसिल चलाना है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा आता है अगला व्यंजन जो है त, है ना, व्यंजन त। तो त से क्या होता है? तितली, है ना। ये देखिए, त से ताला। थ से क्या होता है बच्चों? थ से होता है थर्मस और थ से थैला। आइए आगे बढ़ते हैं। द से दवात और द से दीपक। ध से क्या होता है? ध से होता है धनुष और ध से धागा। ठीक है, आइए आगे बढ़े। और आता है हमारा न, न से नल, है ना, और न से नाव। इतना क्लियर? ओके, आइए अब हमारे प्रश्न आते हैं, उन्हें भी देखें।
यहाँ दिया हुआ है कि सही अक्षर से चित्रों को मिलाइए। ये जो आपके, ये जो आपके अक्षर दिए हुए हैं ना, इन अक्षरों से आपको इसमें जो सही चित्र है उनसे क्या करना है, आपको मैच करना है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है पहला अक्षर त, तो इस चित्र में आप देखिए कि त से क्या होता है। त से तो नाव नहीं होगा, त से तो धागा नहीं होगा, त से तो थैला नहीं होगा, त से क्या होगा, तितली। तो इससे हमें ऐसे मैच करेंगे, ठीक है। ये अब आता है हमारा द। द से क्या होता है बच्चों? द से होता है दीपक। द से क्या होता है? तो द से होता है दीपक। इसको ऐसे मैच करेंगे। अब आइए देखते हैं न से क्या होता है। न से होता है नाव। ध से, ध से होता है बच्चों, ध से धागा, ठीक है, हो जाएगा। और थ से थैला। इतना आप कर लेंगे। ओके, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कि बिंदु मिलाते हुए अक्षर लिखिए। ये जो बिंदु है ना ऊपर में मैं आपको बताई, उसी प्रकार से यहाँ इसको ऐसे करना है, मैच करना है इसको, मतलब इसके ऊपर बिंदु के ऊपर आपको पेंसिल चलाने हैं, ठीक है। और इसको आपको अक्षर, पूरा अक्षर बनाना है। ओके, क्लियर? तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। चलिए अब आप इसे याद कीजिए और जहाँ स्टिकर चिपकाने हैं चित्र देख करके वहाँ स्टिकर चिपकाइए, जहाँ बिंदु से मिलाते हुए अक्षर लिखना है वहाँ एक अक्षर लिखिए, ठीक है। चलिए अब आप लोग कीजिए। आज के लिए इतना ही। Bye bye.